राम राम। आज हम श्रीमद् Bhagwat Gita के अध्याय 18 Moksha Sannyas Yogo का श्लोक 49 संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण अ स स के बाद में लिखा आधा क और त पूरा। स के साथ आधा का सक और त में अ मिक्स करेंगे असक्त। बू के बाद में मात्रा के अंदर द आधा है, बू के साथ आधा द बुध और ध से धनुष पूरा, उस पर ई की मात्रा करेंगे ध पे ई की मात्रा धी, बुद्धि। ई की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ही, बुद्धि ही। स पूरा व के ऊपर आधा र, स के साथ करेंगे सर और व त्र दोनों में अमिक्स करेंगे सर्वत्र। पहला चरण रिपीट, असक्त बुद्धि सर्वत्र। दूसरा चरण जिता, ता के साथ आधा त, जितात्मा। विगत, वी की मात्रा छोटी है, विगत ऐसे नहीं करना, विगत करना है। ग और त दोनों में अमिक्स होगा, विगत। फिर आधा स, स के बाद में प्री, प्री का मतलब हुआ प आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा, पी आर आई, स्प्री। ह, ह में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, स्पृह। सेकंड चरण रिपीट, जितात्मा विगत स्पृह। पहला और दूसरा चरण साथ में, असक्त बुद्धि सर्वत्र जितात्मा विगत स्पृह। तीसरा चरण, न पर ऐ की मात्रा नई, नई के साथ आधा श, नैश क पूरा। अब देखिए आधा म और य पूरा। अब य के ऊपर जो आधा र है ना, पहले आपको पता है हमेशा आधा अक्षर पढ़ा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे आधा तो म भी है और आधा र भी है य के ऊपर, तो आधे र को पहले क्यों पढ़ा? देखिए क्यों, क्योंकि आधा म जो है उसको किसी के भी साथ की जरूरत होगी, तो आधा म और य ये दोनों तो साथ में पढ़े जाएंगे, लेकिन अब पहले य के ऊपर कौन सी मात्रा आ गई, आधे र की, तो पहले हमेशा आधा र पढ़ा जाएगा। नैष्कर्म्य इस तरह से पढ़ा जाएगा, नैष्कर्म्य। सी के बाद में जो लिखा हुआ है वो बुद्धि की तरह ही बनेगा। कैसे? सी के बाद आधा द सिद्ध और ध पर ई की मात्रा धी, सिद्धि। शब्द पुराने के बाद धी पे अनुस्वार आधा म सिद्धिम। पर दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे परमा। शब्द पुराने के बाद माँ पे अनुस्वार आधा म परमाम। तीसरा चरण रिपीट, नैष्कर्म्य सिद्ध, नैष्कर्म्य सिद्धिम परमाम। चौथा चरण स, स पूरी के साथ आधा न सन, फिर आधे न के साथ या संन्या सेनाधि, ग के साथ आधा च गच्छति। चौथा चरण रिपीट, संन्यास संन्यासेनाधिगच्छति। तीसरा और चौथा चरण साथ में, नैष्कर्म्य सिद्धिं परमां संन्यासेनाधिगच्छति। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। असक्त बुद्धि सर्वत्र जितात्मा विगत स्पृहः नैष्कर्म्य सिद्धिं परमां सन्न्या संन्यासेनाधिगच्छति। एक बार फिर से। असक्त बुद्धि सर्वत्र जितात्मा विगत स्पृहः नैष्कर्म्य सिद्धिं परमां नैष्कर्म्य सिद्धिं परमां संन्यासेनाधिगच्छति। श्लोक का अर्थ समझेंगे। इससे पिछले श्लोक में हमने सुना कि भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि अपने धर्म को कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए, उसका त्याग नहीं करना चाहिए, चाहे वो हमें दूसरे धर्म की अपेक्षा गुणों में कम दिख रहा हो, दोष से युक्त दिख रहा हो, फिर भी जो अपने धर्म का पालन करता है तो वह दोषयुक्त होने पर भी पाप को प्राप्त नहीं होता। अब हम देखेंगे कि भगवान सांख्य योग का प्रकरण आरंभ कर रहे हैं। अब पहले सांख्य योग के कौन अधिकारी हैं उसका वर्णन आज के श्लोक के माध्यम से करेंगे। शब्दों के अनुसार अर्थ, असक्त बुद्धि ही मतलब जिसकी बुद्धि कैसी, आसक्ति युक्त, सर्वत्र सब जगह। तो पूरा अर्थ क्या निकला, जिसकी बुद्धि सब जगह आसक्ति रहित है। जितात्मा जिसने अपने शरीर को वश में कर रखा है, विगत स्पृह जो स्पृहा रहित है, नैष्कर्म्य सिद्धिम यानी नैष्कर्म्य सिद्धि को, परमाम परम माम यानी होता सर्वश्रेष्ठ, संन्यासेनाधि तो देखो संन्यासेन धन अधिगच्छति, सेना का न का अ और अधिगच्छति का अ, अ और अ मिलकर आ बना, इसलिए संन्यासेनाधि बन गया। तो संन्यासेन यानी सांख्य योग के द्वारा और अधिगच्छति यानी प्राप्त हो जाता है। पूरा अर्थ क्या निकला, जिसकी बुद्धि सब जगह आसक्ति रहित है, जिसने शरीर को वश में कर रखा है, मतलब जितात्मा। जितात्मा का अर्थ हमने देखा नहीं था कि जिसने अपने शरीर को वश में कर रखा है, जो स्पृहा रहित है और वह सांख्य योग के द्वारा सर्वश्रेष्ठ नैष्कर्म्य सिद्धि को प्राप्त हो जाता है। तो तीन बातें बताई कि सांख्य योग का अधिकारी कौन है, जिसकी बुद्धि हर समय हर जगह आसक्ति रहित है, जिसने अपने शरीर को वश में कर रखा है और जो स्पृहा से रहित है। अब इन अर्थों को एक बार वापस समझेंगे। पहली बात कि जिसकी बुद्धि हर जगह आसक्ति रहित है, मतलब देश, काल, घटना, परिस्थिति, वस्तु, व्यक्ति, क्रिया, पदार्थ, किसी में भी उसकी बुद्धि लिपायमान नहीं होती है। परिस्थिति के अनुसार कोई भी उसकी बुद्धि को डगमग नहीं कर सकता। उसकी बुद्धि हर समय आसक्ति रहित रहती है। आगे जितात्मा मतलब जिसने अपने शरीर को वश में कर रखा है। शरीर पर वश करने का तात्पर्य हुआ कि जो आलस्य, प्रमाद इन सब के वशीभूत नहीं होता है, बल्कि इन सबको अपने वशीभूत रखता है। मतलब कि वो जब भी किसी कार्य को अपने सिद्धांत पूर्वक करना चाहता है तो उस कार्य में वह तत्परता पूर्वक लगता है और चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए वह उस कार्य से हटता नहीं है। मतलब परिस्थितियाँ उस पर विजय प्राप्त नहीं कर सकती क्योंकि उसने अपने शरीर को वश में कर रखा है। किसी भी प्रकार के आलस प्रमाद उसके कार्य से उसको हटा नहीं सकते हैं, ऐसा व्यक्ति जितात्मा है। विगत स्पृह, स्पृह का मतलब कि जीवन धारण मात्र के लिए जो विशेष जरूरत है उन चीज़ों की सूक्ष्म इच्छा का नाम स्पृहा होता है। अब स्पृहा रहित मतलब कि अगर हमें चाहे साग पत्ती मिल जाए, रूखी सूखी रोटी मिल जाए, कुछ ना कुछ मिल जाए या नहीं भी मिले तो भी हम जी सकते हैं। लेकिन इन सब की इच्छा करना वो हो गई स्पृहा। लेकिन स्पृहा से रहित होना कि मेरे को ये सब चीज़ों की भी ज़रूरत होगी, इन सब की परवाह ना करना, वो होता है स्पृहा रहित व्यक्ति। तो ये तीनों गुण जिसके अंदर होंगे, मतलब कि जो अस आसक्ति बुद्धि रहित होगा, जो जितात्मा होगा और जो स्पृहा से रहित होगा, वह सांख्य योग का अधिकारी है। एक बात और कि जो आसक्ति रहित होगा, मतलब कि जिसकी बुद्धि असक्त बुद्धि होगी, वह अपने आप ही अपने शरीर पर वश कर लेगा, क्योंकि उसकी कहीं पर भी कोई आसक्ति नहीं है, कोई जुड़ाव नहीं है, तो स्वतः ही आलस प्रमाद में फंसकर अपने कार्य को छोड़ेगा नहीं। और जो जितात्मा है, मतलब जिसने अपने शरीर को वश में कर रखा है, तो उसे शरीर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किसी और चीज़ की आवश्यकता है ऐसा कमी महसूस होगी नहीं, क्योंकि वो शरीर को अपना मानता ही नहीं है। उसने शरीर को तो वश में कर रखा है, वह केवल तत्परता पूर्वक सेवा करने में लगा हुआ है। तो ऐसे व्यक्ति के लिए किसी भी प्रकार की मूलभूत आवश्यकताओं की इच्छा भी उसको नहीं आती, कोई स्पृहा उसके मन में स्फुरित नहीं होती है। इसलिए ऐसा व्यक्ति स्वतः ही सांख्य योग का अधिकारी बन जाता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।